Hello everybody, कैसे हैं सभी लोग। uh, जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा नाम कुमार अतुल यदुवंशी है और I am the founder and CEO of this Networkers Store Point Nation. और आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मैं आ, इस वीडियो का नेक्स्ट, इस mission और विज़न का मैं नेक्स्ट पार्ट लेकर के आने वाला हूँ। तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि आज के इस वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक तो है ही, साथ ही साथ मे भी हो सकता है कि ये वीडियो लंबा चला जाए। तो आप लोगों के लिए मैं सुविधा के लिए मैं आ, इसको दो तीन पार्ट में ही बनाऊंगा। हो सकता है कि इसका इसी वीडियो का चार पार्ट बन जाए। तो कोशिश करूँगा कि आप लोगों का समय ज़्यादा ना हो और आप लोग जो भी लोग मुझे सब्सक्राइबर्स हैं और वॉच करते हैं और मुझे प्रॉपर तरीके से फॉलो करते हैं, तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा उन सभी लोगों का हाथ जोड़ करके कि उन्होंने इतना बढ़िया फीडबैक दिया। और कुछ लोगों का ये भी कहना था कि भाई आ, सर आप वीडियो को थोड़ा छोटा बनाइए जिससे कि थोड़ा टाइम की खपत कम हो। तो मैंने इस चीज़ों को गहराई से समझा तो मुझे पता चला कि भाई हो सकता है कि भाई किसी के पास उतना प्रॉपर टाइम ना हो जिसकी वजह से लोग दिक्कत महसूस करते हों। तो इसीलिए मैं इस वीडियो को तीन चार पार्ट्स में बनाने का सोचा। तो दोस्तों अभी इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे the mission and vision of the Networkers Store Point Nation और दो तीन टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं हम लोग। जैसे अगर what is Networkers Store Point Nation, पहले तो ये जानेंगे कि एनएसपी नेशन है क्या और ये क्यों स्टार्ट हुई। दूसरी चीज़ ये जानेंगे हम लोग कि आ, हम लोग एनएसपी नेशन के माध्यम से आ, जितने भी हमारे भाई बंधु लोग आ, अलग नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री में वर्क करते हैं, आ, वो लोग यहाँ पे इस वीडियो को देख करके इस चैनल के माध्यम से अपने बिजनेस को कैसे ग्रो अप कर सकते हैं ये चीज़ जानेंगे। तीसरी बात है कि एनएसपी नेशन आपको आने वाले समय में क्या-क्या सर्विसेज देगी या फिर कौन-कौन से आपको प्रोडक्ट्स मिलेंगे जहां से आप इस बिज़नेस, इस वीडियोस के माध्यम से आप अपने बिज़नेस को ग्रोथ दे सकते हैं।
आ, तो चलिए दोस्तों, ये तीन पॉइंट्स के ऊपर हम लोग अभी इस पार्ट वन, इस वीडियो के पार्ट वन वाले सेशन में हम लोग यही इतना ही बस हम लोग देखते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट पार्ट की, इसी वीडियो का अगला पार्ट होगा। तो मिशन और विजन हमारा अगर मैं बताऊँ इस एन एस पी नेशन का यही था कि मेन, जैसा कि अगर मैं बात करूँ कि द नेटवर्कर्स स्टोर पॉइंट का नाम मैंने the networkers store point nation ही क्यों रखा, तो मैं इस, अब मुझे नहीं पता कि हो सकता है कि मेरी थॉट प्रोसेस हो सकता है कि रॉन्ग भी हो और हो सकता है कि कई लोग आ, मेरे से काफ़ी बेहतर लेवल पे अंडरस्टैंड करते हों। तो आप लोगों का जो भी फीडबैक होगा आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं और अगर आप लोगों को अच्छा लगता है ये जो मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ और अगर मिशन विज़न अगर अच्छी लगती है आपको तो आप लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। और और जैसा कि मैं हमेशा आपको बोलते आता हूँ कि दिमाग की घंटी बजानी आवश्यक होती है, तो अगर हम घंटी बजाएंगे तभी कुछ हो पाएगा, क्योंकि यहाँ की भी घंटी ज़रूरी है और वहाँ की घंटी भी ज़रूरी है। तो आप लोग समझदार व्यक्ति हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को लेट नहीं करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं कि the networkers store point nation का नाम यही क्यों पड़ा। अगर फुल फॉर्म की अगर मैं बात करूं कि the networkers store point nation क्या है, तो पहली चीज़ तो इसमें कुछ वर्ड्स हैं जो कि आप देख सकते हैं। पहला वर्ड आता है द को तो हटा दीजिए, वो तो मतलब ऐसे यूज़ किया जाता है मैंने। आ, पहले वर्ड से अगर हम स्टार्ट करें तो नेटवर्कर्स, दूसरा वर्ड आता है स्टोर, तीसरा वर्ड आता है पॉइंट और चौथा वर्ड आता है नेशन। मतलब ये कि नेटवर्कर्स स्टोर पॉइंट नेशन की अगर मैं बात करूं तो जितने भी लोग मल्टी लेवल मार्केटिंग में वर्क करते हैं या नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस से जुड़े हुए हैं या किसी भी कंपनी से हो, चाहे कोई आ, किसी <laughs> मतलब कुछ लोग होते हैं कि वो चीट फंड कंपनीज़ को नेटवर्क मार्केटिंग की कंपनी समझ करके वो वहाँ पे वर्क करना स्टार्ट करते हैं। तो मे बी हो सकता है कि उन लोगों को वहाँ पे सुख मिलता हो, आ, लेकिन या फिर हो सकता है कि उनको एजुकेशन प्रॉपर एजुकेट ना हो, जिसकी वजह से वो उस चीज़ के बारे में समझ नहीं पाए होंगे। लेकिन अगर देखा जाए तो आने वाले समय में वैसे ही लोग जब फेल हो जाते हैं वहाँ पे या फिर वो कंपनी बंद हो जाती है तो नेगेटिव हो जाते हैं और उस कंपनी को या फिर उस इन्वेस्टमेंट वाले प्लान को छोड़ करके वो टोटल पूरे मल्टी लेवल मार्केटिंग जो कि प्योर नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस है, जिसमें बोला जाता है कि आप डायरेक्ट सेलिंग के माध्यम से प्रोडक्ट को सेल करते हैं, उसके बदले में जो प्रॉफिट आपको कंपनी देती है और उसी प्रोडक्ट को सेल करने का एक माध्यम है नेटवर्क मार्केटिंग। मतलब ये कि आप नेटवर्क मार्केटिंग तो कर रहे हैं, लेकिन आप पूरे नेटवर्क में या फिर पूरे नेटवर्क के माध्यम से या फिर अपने नेटवर्क को बना करके उसके मार्केट में मार्केटिंग उसकी कर रहे हैं प्रोडक्ट की। तो ये होती है प्रॉपर तरीके से अगर देखा जाए, हो सकता है कि मैं इस विषय में गलत भी हो सकता हूँ, कोई मैं <laughs> साइंटिस्ट नहीं हूँ कि मैं मैं ही सही हूँ, लेकिन हो सकता है कि आप मुझसे बेहतर जानते होंगे। लेकिन मेरी जहाँ तक मैं जहाँ तक नेटवर्क मार्केटिंग को समझता हूँ आपसे मैं शेयर किया हूँ। हो सकता है कि अगर आपके पास अगर इससे बेहतर नॉलेज होगी तो आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा और मैं अपनी भी नॉलेज को इम्प्रूव करूँगा और आपसे भी सीखूँगा। और अगर आपको मेरी बातें पसंद आती हैं तो आप भी मेरे से सीखें, हम दोनों लोग मिलके आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, नेटवर्कर्स की मैक्सिमम प्रॉब्लम एक ही सुई पे जा कर के लटक जाती है, वो है अपलाइन फैक्टर। अगर आप किसी भी नेटवर्क मार्केटिंग में बिजनेस में जुड़े हुए हैं, चाहे वो जेन्युइन नेटवर्क मार्केटिंग का बिजनेस हो, चाहे वो कैसा भी बिजनेस हो, अगर कोई किसी भी नेटवर्क मार्केटिंग में जुड़ा है तो वो पहली चीज़ आती है उसकी अपलाइन फैक्टर। अगर अपलाइन अच्छा मिल गया, काम करने वाले मिल गया, उसके साथ 24 घंटे लग कर के काम करता है, तो भी डाउनलाइन को यही प्रॉब्लम होती है कि साला ये अपना प्रॉफिट देख रहा है। अगर अपलाइन ख़राब मिल गया किसी कारणवश तो भी यही समस्या होती है कि भाई ये साला फंसा दिया। अगर अपलाइन अच्छा हुआ, डाउनलाइन भी अच्छा हुआ, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट कंपनी ख़राब निकल गई, तो भी डाउनलाइन को यही लगता है कि भाई अपलाइन साला अपने ये पैसा कमाने के चक्कर में हमको फंसा दिया। मतलब अगर देखा जाए तो पूरे नेटवर्क मार्केटिंग में जितने भी लोग वर्क करते हैं, चाहे वो अपलाइन हो, चाहे वो डाउनलाइन हो किसी के, या फिर चाहे किसी के सीनियर अपलाइन हो, सबकी माइंड सेटअप जा कर के एक बात पे अटक जाती है, एक वर्ड की बातों पे अटक जाती है, वो है अपलाइन का फैक्टर, या फिर अपलाइन हम इजीली बोल सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मेरा मेन इस Networkers Store Point Nation को बनाने का मेन उद्देश्य यही था कि मैं आप लोगों से सारी चीज़ों को शेयर करना चाह रहा था कि भाई आज के टाइम पे ज़रूरी नहीं है कि हमारे जितने भी सीनियर अप्लायंस हैं वो ख़राब हों।
या फिर आप जहाँ पर वर्क करते हैं, अगर एक बंदा आपको ख़राब मिल गया तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप उस निगेटिव सिचुएशन को हैंडल करें और उसके सीनियर अपलाइन से कनेक्ट हो जाएं। अगर दूसरा, अगर सीनियर अपलाइन भी आपको अच्छा नहीं मिला तो उसके ऊपर कनेक्ट हो जाए। लेकिन आपका ये आ, कोई अधिकार नहीं कि आप सारी निगेटिविटी थोप दें डाउनलाइन पे। दोस्तों अगर ऐसा आप करेंगे तो आप ही का बिज़नेस ख़राब होगा और आपका जब बिज़नेस ख़राब होगा तो फिर आप खुद ही लॉस में पड़ जाएंगे। तो दोस्तों ये चीज़ें नहीं करनी है। तो मेन मेरा मोटिव इस चैनल को बनाने का ये था और आ, कुछ लोग मेरे साथ पर्सनली भी कनेक्टेड हैं, जो कि मैं जहाँ पे वर्क करता हूँ वहाँ पे मेरे साथ पर्सनली कनेक्टेड है। तो अब जाहिर से बात है कि सीनियर्स भी होंगे, जूनियर्स भी होंगे। तो मेरा उन लोगों से यही आ, कहना है कि ये कोई कंपनी नहीं है दोस्तों, और मुझे कोई इरादा भी नहीं है इसको कोई कंपनी वंपनी खोलने का, मुझे मन भी नहीं है कोई कंपनी खोलने का। बस आ, मैं अपने इनर पीस के लिए, अगर बोला जाए तो अंतरात्मा की शांति के लिए मैं यूट्यूब चैनल खोल करके बैठा हूँ। और वैसे मुझे ये यूट्यूब का चैनल भी कोई इरादा नहीं था खोलने का, लेकिन एक तो लॉकडाउन के चक्कर में, दूसरी बात आ, मेरा थोड़ा सा हेल्थ इशू आ गया था, जिसके वजह से मैं सोचा कि एक बार ट्राई करके देखते हैं क्या मतलब करते हैं, अगर अच्छा लगा तो ठीक है करेंगे। वैसे नेटवर्क मार्केटिंग के अगर बात करें तो वो फील्ड का ही काम होता है, आप फील्ड में ही ज़्यादा बेहतर कर पाएंगे। लेकिन देखा जाए तो जब मुझे अंदर से आने लगा कि भाई ये यूट्यूब चैनल में बहुत मज़ा आ रहा है काम करने में, और आप लोगों के लिए वीडियोस बना करके आप लोगों के लिए, भले बारह बजे रात हो रहा है तो क्या हुआ, लेकिन आप लोगों के लिए ये वीडियोस बनाने में और मुझे पर्सनल आइडियाज़ को शेयर करने में, जिसके वजह से मुझे काफ़ी चीज़ें मिली, या फिर मैं बोलूँ अगर तो मुझे काफ़ी मदद मिलती है इस बिज़नेस को करने के लिए। तो मैं सोचा कि ये सारी चीज़ें शेयरिंग में, एक्चुअली में मुझे शेयरिंग में भी थोड़ा सा बिलीव है, और अगर आप लोग सपोर्ट करते हैं, अगर आप लोगों को भी अच्छा लगता है कुछ शेयर करना तो आप मेरे से भी शेयर कर सकते हैं, और जो लोग भी बिलीव भी रखते हैं शेयरिंग में तो वो भी कर सकते हैं। लेकिन आ, मैं ऐसा नहीं हूँ कि भाई मेरे पास अगर कोई ज्ञान है तो मैं शेयर ना करूँ, तो मैं शेयर करता हूँ। बाकी बोला जाता है कि जो बोएंगे वो काटेंगे, और मैं अगर शेयर करता हूँ तो वापस हो सकता है कि इससे बेहतर नॉलेज मेरे पास आ जाए आपके माध्यम से। तो दोस्तों नेटवर्कर्स की मेन दिक्कत यही थी कि नेटवर्कर्स का मुद्दा सिर्फ अपलाइन के ऊपर आकर के लटक जाता था। तो मैंने सोचा कि भाई कुछ ऐसा करें जहाँ से मेरी टीम को भी सपोर्ट मिल पाए, और आप लोग जो आप लोग अदर कंपनीज में वर्क करते हैं तो आप लोगों को भी कोई प्रॉब्लम ना हो।
तो मैंने ये मार्केट को देखते हुए, और आज के टाइम पे कोरोना का समय चल रहा है तो हर एक इंसान को दिक्कत आ रही है अपने बिज़नेस को ग्रो करने के लिए, तो मैंने कुछ चीज़ें लॉन्च करी हैं। अभी प्रॉपर तरीके से एक दो चीज़ें ही लॉन्च करी हैं, लेकिन आने वाले समय में आ, मैं और भी चीज़ें आप लोगों के लिए लेकर के आऊँगा। लेकिन अगर कुछ चीज़ों की मैं बात अगर करूँ तो वो आपको इस वीडियो में आ, आपको आने वाले टाइम में मिल जाएगा, और इस वीडियो का आप लास्ट तक देखेंगे तभी आपको पता चल पाएगी कि वो सारी चीज़ें क्या हैं। अभी बात करते हैं Networkers Store Point Nation की कि इसका नाम यही क्यों पड़ा। तो नेटवर्कर्स का मीनिंग मैंने बता दिया कि जितने भी लोग एमएलएम इंडस्ट्री में वर्क करते हैं, मेरा मेन फंक मेन उद्देश्य यही था कि उनको एक प्लेटफॉर्म दे दूं जहां से उनको आ, वो कहीं भी रहें, ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी रहें या फिर अगर फॉरेन में भी रहते हैं, अगर उनको कोई सी भी प्रॉब्लम आती है नेटवर्क मार्केटिंग से रिलेटेड, तो वो मेरे वीडियोस को देख करके अपनी समस्याओं को सही कर सकते हैं या फिर सॉल्व कर सकते हैं। तरीके से आपके साथ वहाँ पे प्रेजेंट फिजिकली ना हूँ, लेकिन आप मेरे वीडियोस को अगर आप देखते हैं तो अगर इमेजिन कर सकते हैं कि मैं सामने ही आपके बैठा हूँ और आप मेरे को मेरे से आप आ, आप नॉलेज भी ले रहे हैं और आप अपनी नॉलेज मेरे को भी शेयर कर रहे हैं। तो इस तरीके से हम लोग काफ़ी आगे तक बढ़ सकते हैं। इस विज़न से मैंने इस नेटवर्कर्स वर्ड को लेकर के इस चैनल के लिए आया। दूसरी बात, नेटवर्कर्स स्टोर, मतलब कि स्टोर किस लिए आया, तो ये स्टोर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कुछ सॉल्यूशंस के भंडार हैं। मतलब ये कि आने वाले समय में जब मैं सॉल्यूशंस आपको दूंगा, क्योंकि अभी सॉल्यूशंस और सपोर्ट ये दो प्रोडक्ट हैं या फिर आप सर्विसेज कह सकते हैं जो कि डिजिटली टोटल डिजिटल प्रोडक्ट्स हैं, तो ये आपको एट रीजनेबल प्राइस पे आपको मिलेगी। बट 90 डेज़ का मैं टाइम लूँगा रिसर्च करने के लिए। दूसरी बात, एडवांस पेमेंट होगा इसका सॉल्यूशन पे। अभी इसका रिसर्च चल रहा है कि प्राइस क्या होगा, इसके लिए अभी 4 से 5 साल का मैं इसका रिसर्च कर रहा हूँ कि आप लोगों के लिए अफोर्डेबल भी हो और ज़्यादा कॉस्टली भी प्राइस ना हो और आपकी एग्जैक्ट प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में परफेक्ट सॉल्यूशन आपको परफेक्ट से परफेक्ट सॉल्यूशन और क्वालिटी बेस्ड सॉल्यूशन आपको मिल पाए। इसीलिए इस चीज़ पे मैं फोकस कर रहा हूँ, इसीलिए मैं 5 साल का टाइम रिसर्च के लिए सिर्फ ले रहा हूँ। तो दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आप लोगों, अगर आप लोगों में से कोई भी एक व्यक्ति इस चैनल पर नया आया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं इस चैनल को, क्योंकि आ, मैं आने वाले समय में बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें आप लोगों के लिए लेकर के आने वाला हूँ। दूसरी बात करते हैं स्टोर्स की। मैंने बात कर ली, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ कि स्टोर मतलब स्टोर ऑफ सॉल्यूशंस एंड, या फिर आप सिंपल वे में समझ सकते हैं कि जितने भी हमारे प्रोडक्ट हैं उसका एक भंडार आपको यहाँ पर Networkers Store Point Nation के माध्यम से आपको मिलेगा। तीसरी बात करते हैं पॉइंट। पॉइंट का मतलब है आ, एक जगह या फिर एक प्लेस कह सकते हैं जहाँ पे सारे नेटवर्कर्स आकर के इकट्ठा होकर के अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर करेंगे। ये इसी इसी विज़न के साथ मैं इस पॉइंट वर्ड को इस अपने चैनल के नेम में, या फिर आप बोल सकते हैं जो भी आप समझें, वैसे ये कंपनी तो है नहीं तो मैं डायरेक्ट कंपनी नहीं बोल सकता, तो मतलब आप जो भी समझ लीजिए, ये इस पॉइंट को मैं लेकर के आया हूँ। और ये पॉइंट और पहली चीज़ तो ये है कि मतलब सारे नेटवर्कर्स एक जगह आकर के मिले और अपने अपने एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं। आप चाहे किसी भी लेवल के हैं, आप आपको ये प्लेटफॉर्म दिया जाता है कि आप किसी भी कंपनी में आप हों, आप काम करें, आप अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर कर सकते हैं। बट एक कंडीशन पे आपको नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में आप अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कीजिएगा, क्योंकि कंपनी का मैं अगर कंपनी का एक्सपीरियंस शेयर करना होता तो मैं खुद की कंपनी का ही शेयर करता, लेकिन नहीं करता हूँ क्योंकि ये प्लेटफॉर्म मुझे ऐसा परमिट नहीं करता है। तो आप जिस भी किसी कंपनी में वर्क करते होंगे, आपका जो भी फेल्योर का एक्सपीरियंस है, सक्सेस का एक्सपीरियंस है, आप अगर मतलब बहुत अच्छे लेवल पे हैं या फिर लो लेवल पे हैं या फिर जस्ट स्टार्टिंग किया है, जो भी आपका एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पे आकर के फ्री ऑफ कॉस्ट आप शेयर कर सकते हैं। तीसरी चीज़ मैं अगर बात करूँ तो पॉइंट के बाद आता है नेशन। नेशन का मतलब ये है दोस्तों कि मैं जितने भी नेटवर्कर्स हैं उन सारे लोगों का एक नेशन के रूप में बनाना चाहता हूँ कि मतलब एक बहुत ही बड़ी टीम सबको साथ लेकर के आगे बढ़ना मेरा ये मेन मोटिव है कि एक नेशन हम लोग क्रिएट करेंगे जहाँ हम सभी लोग सीखेंगे भी और सिखाएंगे भी और एक दूसरे को आगे बढ़ेंगे भी और आगे बढ़ाएंगे। बड़ी पावर है। तो आप लोगों को भी अगर आप लोग नेटवर्क मार्केटिंग में नहीं काम करते हैं या फिर अभी तक नहीं जुड़े हैं या फिर आपको नाइनटीन फोर्टी सेवन की अभी तक सोच रखी हुई है तो आपको चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि वो उन्नीस सौ सैंतालीस की सोच थी जो कि भैया नेटवर्करों को बोला जाता कि था कि भाई झोला छाप है और मतलब प्रोडक्ट घर घर बेचते हैं, तो वो चीज़ अब नहीं रही है। नेटवर्क मार्केटिंग का फेस अलग हो चुका है। वो नेटवर्क मार्केटिंग का मेन मकसद ही होता है, अगर देखा जाए तो नेटवर्क मार्केटिंग होती ही नेटवर्क मार्केटिंग की चीज़ें हैं। मतलब ये कि ये कोई प्रोडक्ट सेल करने का काम नहीं है, प्रोडक्ट बाई पार्ट होता है कि प्रोडक्ट के माध्यम से कोई एक व्यक्ति ज्वाइन करता है, लेकिन एक्चुअल में ये नेटवर्क मार्केटिंग हमको करनी चाहिए। और नेटवर्क मार्केटिंग में भी आप product door to door product sell करके अगर आप करते हैं तो वो डायरेक्ट सेलिंग में आती है, ना कि नेटवर्क मार्केटिंग में आती है। तो नेटवर्क बनाने की ज़रूरत है, ना कि प्रोडक्ट सेल करने की। हालांकि दोनों ही चीज़ें आवश्यक हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो जो नेटवर्क मार्केटिंग कहती है उस चीज़ पे फोकस करें तो वो आपको नेटवर्क बनाने की ज़रूरत है। तो ये विज़न था मेरा, जो कि मैंने इस विज़न से Networkers Store Point Nation का Networkers Store Point Nation मैंने नाम को रखा, जहाँ पे सारे नेटवर्कर एक ही प्लेस पर एक ही पॉइंट पर आकर के मिलें, अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करें और उनके जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी दिक्कतें हैं, वो हमारे माध्यम से उनके प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाएगा और प्रॉपर सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड किया जाएगा कि आप कैसे अपने बिजनेस को ग्रोथ दे सकते हैं। ये मिशन और विज़न था मेरा। अब बात करते हैं आपको Networkers Store Point Nation के साथ क्यों आना चाहिए या फिर हमारे वीडियोस को क्यों देखना चाहिए। दोस्तों, अब मेन मोटिव ये है कि अगर आप अगर इस एनएसपी नेशन से जुड़ते हैं और जुड़ने का माध्यम बस एक ही है, आपको लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है और वीडियो पसंद आए तो फीडबैक अपना प्रोवाइड करना है। बस यही माध्यम है, फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइनिंग है, कोई आपको खर्चा नहीं करना है ना कोई मतलब बस जो हम लोग सर्विसेज देंगे उस सर्विसेज को आपको अगर आपको जैसी भी आपकी रिक्वायरमेंट है आप उसके हिसाब से आप बताइएगा। अगर आपको पसंद है तो आप ले सकते हैं, अगर नहीं पसंद है तो कोई बात नहीं, आपकी इच्छा है। लेकिन मैं इस एनएसपी नेशन को इसीलिए स्टार्ट किया था कि यहाँ पे जितने भी लोग हैं उन लोगों को कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं। अब रियलिटी कुछ और होती है लेकिन कोई दिखाता नहीं है, मेन दिक्कत की बात यह है। तो मैंने सोचा कि मेरे अंदर से आवाज़ आई थी कि भाई हर एक नेटवर्कर को इस चीज़ के लिए अवेयरनेस देना। और आज के टाइम पे अगर मैं बोलूँ तो मैं कोई नेटवर्क मोटिवेशनल स्पीकर नहीं हूँ, ना ही मैं आ, कोई आ, जैसे कि लोग बोलते हैं कि भाई ट्रेनर हैं, <laughs> कुछ लोग मुझे ये भी बोल चुके हैं। तो देखो दोस्तों, मैं ट्रेनर भी नहीं हूँ, ना मोटिवेशनल स्पीकर हूँ, ना कोई आ, मतलब बड़ा बिजनेसमैन हूँ। मैं एक सिंपल सा नॉर्मल सा कॉमन मैन हूँ और आ, एक मिडिल क्लास बॉय हूँ, जो कि कुछ एक्सपीरियंसेस मैंने आ, देखा तो आप लोगों से इस नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में शेयर किया। और ये यूट्यूब चैनल बनाने का मेन उद्देश्य यही है कि आप लोगों को मैं इशारे में बताना चाहूँगा, मैं डायरेक्टली किसी का नाम नहीं ले सकता। ज़िंदगी में हर एक इंसान के जीवन में मंथरा शकुनी रहते हैं, तो वही मंथरा और शकुनी आपको वनवास भी दिलाते हैं और वही मंथरा और शकुनी की वजह से आप मोटिवेट हो जाते हैं कि उन आ, अपने आप को प्रूफ करने के लिए। आपको दोस्तों मजबूत इसलिए नहीं बनना है कि आप दूसरों को गिरा दें या फिर दूसरों को नीचा दिखाएं, बल्कि आपको मजबूत इसलिए बनना है कि दूसरे आपको नीचे गिरा ना पाएँ। तो दोस्तों, इस विज़न से मुझे लगा कि इस नेटवर्कर्स स्टोर पॉइंट नेशन को स्टार्ट करना चाहिए और आप लोगों का इतना बढ़िया प्यार मिलता है जिसकी वजह से मुझे बताना पड़ रहा है कि ये एनएसपी नेशन है क्या। ये कोई कंपनी नहीं है, ये मे बी अगर फ्यूचर में अगर होगा तो मे बी हो सकता है कि कोई ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट या कोचिंग टाइप से, अगर मे बी, कोई गारंटी नहीं है मैं खोलूँ। लेकिन अगर मैं बात करूँ तो ये मेरा एक मैंने ड्रीम देखा हुआ था, जो कि मैं अपना जब घर बनवाऊँगा तो उस घर का ये नाम होगा the networkers store point nation.